Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनको Bharat में काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी, हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील Nazia Ilahi Khan जी। और ये दोनों ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि चर्चा करेंगे Bharat की टेक्नोलॉजी और Bharat के एजुकेशन सिस्टम के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
Modi ji Tamil Nadu और महाराष्ट्र की विजिट है आज उनकी, और आज उनके शेड्यूल क्या-क्या है वो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, ठीक है। आ, वो न, बहुत सारे फाउंडेशन स्टोन रखेंगे, बहुत सारे वेरियस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के फाउंडेशन स्टोन्स रखेंगे, जिसमें से जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं बताने जा रही हूँ। Vikram Sarabhai space centre VSSC आज ही वो विजिट करेंगे, आज ही स्पेस सेंटर। और तीन सिग्निफिकेंट स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जिसका 1800 करोड़ रुपए अमाउंट है, गगनयान मिशन के प्रोग्रेस के बाद और उसके सक्सेस के बाद मोदी जी ने चार एस्ट्रोनॉट डेजिग्नेटेड लोगों को उन्होंने ऑनर किया है और एस्ट्रोनॉट विंग से ऑनर किया है। उसके बाद क्रिएटिंग फ्यूचर को लेकर के digital mobility for automotive MSME entrepreneur programme को भी वो आज विजिट uh, करेंगे। Two bolstering MSME in the India automotive industry को वो आज लॉन्च करेंगे। सेवरल प्रोजेक्ट्स हैं जो 17.300 करोड़ जो तमिलनाडु को दिया जाएगा। वीओ चिताम, चिदम्बरम पोर्ट जो पहली बार Bharat में हाइड्रोजन हब पोर्ट बन रहा है, उसके लिए भी पूरी तैयारी हो चुकी है। रेल प्रोजेक्ट तमिलनाडु का 1.477 करोड़ ऑलरेडी फंड किया जा चुका है। फोर रोड प्रोजेक्ट है जो 4.586 करोड़ का है, जो फंड ऑलरेडी पहुंच चुका है। अब महाराष्ट्र पर आते हैं जो साढ़े चार बजे होने वाला है आज। वो इनॉग्रेट करेंगे, डेडिकेट करेंगे multiple development project valued over 4900 crore, 4900 crore, इक्कीस हजार करो-, करोड़ वो आज डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत। आज ही वो रिलीज करेंगे साढ़े चार बजे। ए, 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 825 करोड़ रुपए वो महिलाओं को देंगे, रिवॉल्विंग फंड पा-, साढ़े पांच लाख महिलाओं को देंगे जो self help group S H G S cross across Maharashtra, साढ़े पांच लाख महिलाओं को 825 करोड़ रुपए वो बांटेंगे।
ये हो गया।
नाजिया जी, इतने ज्यादा प्रोजेक्ट्स के बाद प्रोजेक्ट्स, प्रोजेक्ट्स के बाद प्रोजेक्ट्स, और फिर बड़ी बात ये कि मैं एक चीज देख रहा था कि जो India की टोटल सैटेलाइट्स हैं इस टाइम ऑलमोस्ट 400 प्लस हैं या 400 के करीब हैं, और 2014 से पहले उनकी तादाद 50 के राउंड अबाउट थी, मतलब 50 से भी शायद कम थी, देखने वाले जरूर बताइएगा। लेकिन इन 10 सालों में 400 के करीब या 400 प्लस हो चुकी हैं। यानी इतना ज्यादा टेक्नोलॉजी के ऊपर खास तौर पे काम किया गया है, और एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से जिसे चाय बेचने वाला या चाय वाला प्राइम मिनिस्टर पूरी दुनिया में पहले बताया गया, लेकिन अब तो पूरी दुनिया का कोई बॉस कह रहा है, कोई मतलब कोई ऑटोग्राफ मांग रहा है और कोई इस तरीके से। और दूसरे नंबर पे एक और चीज मैं आप अपने देखने वालों को बताता चलूं, ज्यादातर जो India से हैं, कि मुझे ऐसा लगता था पहले, मतलब जब मैं वीडियोस रिकॉर्ड करता था pakistan में, तो मुझे ऐसा लगता था कि शायद मेरे देखने वाले लोग ही जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं उनके फॉलोअर हैं, शायद इस वजह से उन्हें पसंद किया जाता है। शायद दूसरे बहुत से इंडियंस हैं जो कि उन्हें नहीं पसंद करते, मेरे सिर्फ वीडियोस देखने वाले उस तरीके से करते हैं। लेकिन जब यूएई में गया, हर इंडियन हर इंडियन, चाहे वो तमिलनाडु से था, चाहे वो मुंबई से था, चाहे वो दिल्ली से था, चाहे वो India की किसी भी स्टेट हैदराबाद से था, गुजरात से था, हर इंडियन ने यही कहा और वीडियोस में मौजूद है कि भाई मोदी है तो मुमकिन है और अगली बार भी प्राइम मिनिस्टर मोदी ही होंगे। इसे कहते हैं कि अपने लीडरशिप के ऊपर किस तरीके से ट्रस्ट करते हैं India वाले, और दूसरे नंबर पे उनकी लीडरशिप किस तरीके से अपनी पब्लिक के लिए काम करती है। नाजिया जी, इसके लिए इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी कि जिस तरीके से उन्होंने 10 सालों में डेवलपमेंट के ऊपर डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के बाद डेवलपमेंट।
मैं देखिए, मैं आपने मोदी जी के लिए कहा कि मोदी है तो मुमकिन है, और मोदी जी की गारंटी जो होती है ना वो बड़ी स्पेसिफिक होती है, बड़ी स्पेसिफिक होती है। अगर उन्होंने कह दिया है तो वो करेंगे। आप सोचो कि उन्नीस सौ बिरासी से वो कहते थे कि यूसीसी आएगा, राम मंदिर बनेगा, वो कहते थे कि 33% वुमेन्स को रिजर्वेशन मिलेगा, वो कहते थे सीएए एनआरसी हम लाएंगे, हमारे जो हिंदू भाई बहन जो बाहर अत्याचारित होते हैं हम उनको लेकर आएंगे, उनको नागरिकता देंगे, नक्सली को हटाएंगे।
जी।
आज 10% नक्सलिस्ट बचे हैं हमारे Bharat, जो पूरा एक घिनौना अपराध करते थे, आज 10% बचे हैं। तो जो उन्होंने बिरासी में कहा है वो आज भी करते हैं। आप कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, मैं भी कहती हूँ मोदी जी की गारंटी स्पेसिफिक है, लेकिन शाह है तो राह है हमारे पास, अमित शाह है तो हमारे पास राह है, अजित डोभाल जी हैं तो हमारे पास जेम्स बॉन्ड है, डॉक्टर एस जयशंकर जी हैं तो समझिए हमारे पास चाणक्य बुद्धि है। तो हमें कोई भी अब पीछे नहीं कर सकता है, क्योंकि जो ग्रुप है ना, जो ग्रुप है वो एक अवतार का ग्रुप है। अब मैं एक चीज और क्लियर करना चाहूंगी शोएब आपके चैनल के माध्यम से कि हमेशा pakistan ने एक बात कही है कि मुसलमानों को Bharat में वैल्यू नहीं दिया जाता है। हमेशा ये बात उठती आई है, तभी मुसलमानों का इतना हालत बुरा है, क्योंकि 2023 का सर्वे रिपोर्ट आया है, हमारा Bharat जो है वो 79% एडुकेटेड है। हमारे Bharat का जो पॉपुलेशन है 79% एडुकेटेड है। लेकिन सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आई है जो 2006 में आई थी, उसके बाद 2023 में भी आई है, वही सेम आई है कि मुसलमान दलित से भी पीछे है एडुकेशन में, मुसलमान Bharat का दलित से भी पीछे है एडुकेशन में। हालांकि हालांकि पांच एडुकेशन मंत्री मुसलमान रहे हैं, पांच एडुकेशन मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर मुसलमान रहे हैं। मौलाना अबुल कलाम आजाद, हुमायूं कबीर, मोहम्मद करीम चांगला, फकर फखरुद्दीन अली अहमद और नूरुल हसन। पांच कैबिनेट एडुकेशन मंत्री रहे हैं। इसका मतलब है कि एक एक टर्म भी वो रहे तो 25 साल रहे।
जी।
1947 से 1977 तक मुसलमान एडुकेशन मिनिस्टर थे। अब आप ब, मुझे बताएं कि ये चाहते तो 25 साल में Bharat में मुसलमानों का मुस्तकबिल बदल सकते थे?
नो डाउट।
उनको उनके, उनको एडुकेशन के आ, में फोकस लाने के लिए, विजन को उन, उन विजन को स्ट्रेट करने के लिए वो उनको शिक्षित कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और ये पूरा का पूरा नेट नेट पर आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि उन्होंने क्या किया। उन्होंने Bharat के हिंदुओं को गुरुकुल छुड़वाया, उन्होंने Bharat के हिंदुओं को उनके सिविलाइजेशन से छुड़वाया, उन्होंने Bharat के हिंदुओं को उनकी सभ्यता और संस्कार से दूर किया। उन्होंने मुसलमानों के प्रति कुछ भी नहीं किया, बल्कि Bharat के हिंदुओं पर फोकस किया कि Bharat का हिंदू कभी भी ये ना कहे कि Bharat हिंदू राष्ट्र है। इसलिए उन्होंने हमें हमें और Bharat के हिंदुओं को भगत सिंह जी की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें शिवाजी महाराज की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें मराठा अशोक की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी नहीं पढ़ने दी। किताबों को चेंज करवाया, किताबों को चेंज करवा करके उसमें बाबर अजीम था, बाबर की तीन हजार बीवियां थी, शाहजहां अजीम था, शाहजहां की पांच हजार बीवियां थी, औरंगजेब मंदिरों को तोड़ता था, वो बहुत ताकतवर था। ये सारी चीजें हिस्ट्री की किताब में उसने लिखवा दिया। उसके बाद उसने क्या किया, All India Muslim Personal Law Board, Waqf Board, उसके बाद फिर हलाल सर्टिफिकेशन, उसके बाद जितने भी ऑर्गेनाइजेशन मुसलमानों के खुले वो मदरसे लाइन से वो खोलता चला गया। और मदरसों में क्या पढ़ाया जा रहा है, हिंदू काफिर है उसका गला काटो, हिंदू काफिर है उसका गला काटो, हिंदू बच्चियों को गोद में उठाओ और जिहाद के नाम पे उनका बलात्कार करो, हिंदू बेटियों को उठाओ, उनको प्यार मोहब्बत के जाल में फंसाओ और उनका धर्म परिवर्तन कराओ। ये किया पांच जिहादी मुसलमान शिक्षा मंत्री ने।
नाजिया जी,
पांच जिहादी शिक्षा मंत्री ने ये किया और एक कट्टर हिंदू है, एक कट्टर हिंदू है श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जो कुरान के पन्नों को पलट करके कह रहा है कि भाई मुसलमान, पसमांदा मुसलमान, आपके कुरान में 800 बार तालीम की बात लिखी हुई है, आप तालीम हासिल करो। आज देखो शोएब, बहुत सख्त बात लगेगी, आज दिल्ली के सड़क पर ना 60 साल का बुढ़ा, 60 साल का ज़ईफ आदमी, उटंगा पैजामा, लंबा कुर्ता, जालीदार टोपी, दाढ़ी रख करके बोलता है, रेड़ी लगाने वाला, पंचर वाला, हम लोगों को तो मोदी जी दे ही नहीं रहे नौकरी। तुझे 60 साल में याद आया कि तुझे नौकरी चाहिए थी? तू जब 22 साल का था तब तूने ये 5 मुसलमान एजुकेशन मंत्री से क्यों नहीं कहा कि मुझे शिक्षा दो, मैं नौकरी करूंगा, मुझे तालीम दो, मैं नौकरी करूंगा? तुझे 60 साल की उम्र में याद आया है कि तुझे नौकरी चाहिए थी? तो ये झूठ का जो ये लोग जो फुलझड़ी छोड़ रहे हैं Bharat से लेकर के pakistan तक, ये आराम से इसका दूध का दूध और पानी का पानी हो रहा है। अब आप उन, उन 60 साल के बुजुर्ग या, या 22 साल के मुसलमान लड़के से Bharat में भी आकर के ना कर्नल की स्पेलिंग पूछिएगा ना, शोएब नहीं बता पाएगा।
नाजिया जी, इधर एक एक चीज मैं जरूर कहना चाहूँ।
कर्नल की स्पेलिंग, लेफ्टिनेंट की spelling, let me finish, lieutenant की स्पेलिंग पूछिएगा वो नहीं बता पाएगा, लेकिन उसको मोदी जी के विरोध में बात करनी है, इसलिए उसको नौकरी चाहिए, इसलिए उसको नौकरी।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sohaib Chaudhary के सवाल और नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि क्या गड़बड़ी और क्या कमियां रही हमारे एजुकेशन सिस्टम में इतने कई सारे वर्षों और दशकों में। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है? और मेरा ये विचार है कि दोबारा से Bharat पे गुरुकुल सिस्टम शुरू होना चाहिए। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद।